हेलो दोस्तों स्वागत आपके हमारे चैनल ब्रेलियेंट व्यूटी पे अगर आप हमारे चैनल पर नएज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए पोमेंट करके बताईए कि आपके वीडियो कैसे रखती है और यह आपके लिए कितनी फायदे मन होती है दोस्तों मैं आज आपके लिए लेकिया इन नाइट क्रीम कैसे बनाए और इसके फायदे क्या क्या है उन में जिन-जिन चीजों की जरूरत पड़ने वारी है नाइट क्रीम बनाने के लिए वूमें आपको बताती है देखी यह है विटामिनी कैप्सुल यह आपको मेडिकल अभर्ट पर आसानी सी में जाएगा और आपको पता ही है विटामिनी के फायदे ये हमारे लिए पिकना विरूर्णी ओता और इसके बहुत सारे फायदे होते हैं और दूसरा है जो है वो है एलोवेरा जैल विटामिनी कैपसुल में अब लोवेरा जल मिलाके यह से नाइट ग्रीम बनाई होंगे आपको बताती हैं वीडियो में में तक बने रही है मैं आपको बताती जाहिए देखिए ऐसे विटामिनी कैपसुल यह मैंने यह से निकाल लिया अब हम इसमें मिलाते हैं अलोवेरा जल थोड़ा सा अलोवेरा जल मिला लेजिए अगर आप इस क्रीम को स्टोर करके रखना चाहते हैं 10-15 दिन के लिए तो आपका टोरी में बाउल में जाधा ले लेजिए मैंने सिर्फ आपको दिखाने के लिए और अभी लगाने के लिए ही थोड़ी शी बनाई है इसलिए यह क्रीम ऐसी बन जाएगी देखो और जो हमारे चेहरे पर दाग दबे हैं मुभासे हैं काला पंच चाह जाता है और जो हमारी स्टेल रूखी रूखी हो जाती है इसको लगाने से बिल्कुल खेक हो जाएगी इसको लगाने से पहले चेहरे को अच्छे से साप कर ले अच्छे से ठंड़े पाने के साथ बोस कर ले ताकि हमारे चेहरे पर गंदगी ना रहे वो अच्छे से साफ हो जाएगी हाँ सोने से 10-15 मिंट पहले इसको लगाई अच्छे से मसाज करें बिल्कुल सर्कुलर मोशन में ऐसे नीचे से उपर की तरफ मसाज करने है अपने चाहरे पर और आपको पता ही है अलो हेरा भी हमारे स्कीन के लिए कितने फाइजे मंद होता है और विटामिनी वी कैपसुल हमारे लिए कितना जरूरी होता है देखना आप 10-15 दिन यूज करके कि आपका चहरा कितना निकर गया है जो काला पन चाह गया था दागदब पे चूट गए थे और जो स्कीन है वो डल हो गई थी गलो नहीं था बिल्कुल भी तो आप दो एक होगे कि आपकी स्कीन ठीक हो गई है हाँ दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें शेर करें कोमेंट करके बताए कि आपको हमारे वीडियो कैसे लगी थेंक यू